भारतीय जनता युवा मोर्चा हिंगनघाट तालुका की ओर से उप विभागीय अधिकारी हिंगनघाट के माध्यम से 4 दिसंबर को कलेक्टर वर्धा को निवेदन दिया गया। समुद्रपुर तालुका में मौजा परडा के किसान मनोज चंदन खेड़े ने 23 जून 2020 को समुद्रपुर कृषि उपज मंडी समिति में बिक्री के लिए कपास सौंपी। इस किसान का कपास सीसीआई द्वारा खरीदा गया था। नियमों के अनुसार किसानों ने बालाजी जिन में सीसीआई द्वारा कपास को खाली कर दिया, जहां सीसीआई ने उन्हें बालाजी जिन में जाने के लिए कहा। वाहन में कपास उतारने के दौरान सीसीआई के तहत किसानों ने अपनी बैंक पासबुक का जेरोक्स, आधार कार्ड का जेरोक्स, साथ ही खेत के सात बारह जेरोक्स को सीसीआई को सौंप दिया। कुल राशि एक लाख पच्चीस हजार पाँच सौ थी। कपास बेचते समय किसानों ने उपरोक्त सभी दस्तावेज सीसीआई को सौंप दिए। जब सीसीआई से पूछताछ से किसान ने पूछताछ की छह महीने से पैसा नहीं मिला है तो सीसीआई अधिकारी तेली अस्पष्ट जवाब दे रहे हैं। किसान अक्सर पूछताछ के लिए या बैंक में सीसीआई के लिए जाता है, कोई भी किसान को उचित मार्गदर्शन नहीं देता है। किसान पूरी तरह से थक गया है और अब भूखा रहने का वक्त आ गया है। तेली भी जानबूझकर इस मुद्दे की अनदेखी कर रहे हैं। इस किसान को न्याय दिलाने के लिए 4 दिसंबर को विधायक समीर कुनावार के मार्गदर्शन में भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चा हिंगनघाट की ओर से निवेदन दिया गया। अगर इस किसान को 15 दिन में उचित न्याय नहीं मिला तो भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चा हिंगनघाट और क्षेत्र के सभी किसान इसके खिलाफ एक जन आक्रोश आंदोलन करेंगे। सदर निवेदन विधायक समीर कुनावार के मार्गदर्शन में और भारतीय जनता युवा मोर्चा के राज्य सचिव अंकुश ठाकुर और तालुका अध्यक्ष विठू बेनीवार की अध्यक्षता में निवेदन दिया गया। निवेदन के समय विघ्नेश शेंडे, लखन नागपुरे, आदित्य मोजे, नीलेश फरकाड़े, आकाश बावने, अविनाश सातरकर, शुभम मालवे के साथ साथ भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता और पदाधिकारी और कई किसान मौजूद थे। हिंगनघाट से रवि नौरकर की रिपोर्ट, INBCN news nagpur.